जे हाँ नमस्कार दोस्तों मैं आप सबका वहीं चेर परिचित दोस्त एक और नई और शदी लेकर के एक और नया टॉपिक लेकर के हाजिर हूँ दोस्तों आप सभी के लिए आप सभी की खिद्मत में जो आपके लिए बेहद लापकारी सावित होगा दोस्तों दालचीनी वाला दूद पीने से क्या क्या लाव होता है यह हम आपको आज बताएंगे दोस्तों क्या आप अपने दिन भर की ठकान मिटा कर रात में आराम की निन्द सोना चाहते है या फिर आपको कैंसर और मधुमेह जैसी घातक बीमारियों से सदा के लिए बचाओ चाहिए तो ऐसे में आपके लिए दालचीनी वाला दूद काफी फाय देमंध हो सकता है दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रात में गरम दूद पीने से निन्द काफी अच्छे से आती है ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें अमीनो एसीड होता है जो आपके दिमाग को शांत करके नींद दिलाता है और अगर इसके साथ साथ आप डालचीनी तथा शहद मिला दें तो इसमें एंटी बैक्टीरियल गून पढ़ जाते हैं जो की स्कीन प्रॉब्लेम्स और इंफेक्शन से लड़ने में सहयक हो जाते हैं इसके अलबा यह दूद आपके दिमाग तनाव को दू होता है दोस्तों अच्छी निंद के लिए अगर आपको अच्छी निंद नहीं आती है तो आपको दालचीनी वाला दूद पीना चाहिए सोने से पहले एक गिलास दालचीनी वाला दूद ले इससे आपको अच्छी निंद आती है दोस्तों मजबूत हड्डियों के लिए ज हटिया की समस्या नहीं होती है कैंसर से बचाओ शहद और दाल्चीनी में पाया जाने वाला chemistry कैमिकल आपको सदा के लिए कैंसर से बचाएगा शरीर की immunity बढ़ाएगा दालचीनी वाला पीने से शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है यह दूद पुराने जमाने से ही बच्चों को पिलाया जाता था जिससे उनकी शक्ती बढ़े अच्छे पाचन के लिए अगर आपकी पाचन के लिए अच्छी नहीं है तो दालचीनी वाला दूद पीना आपके लिए बहुत कई अध्यानों में इस बात की पुष्टी हो चुकी है कि दालचीनी में कई ऐसे कंपाउंट्स पाए जाते हैं जो ब्लड शूगर को कंट्रोल करने में मदब करते हैं दालचीनी वाला दूद खास तोर पर टाइबिटीज के मरीजों के लिए फायदे मन्द होता है दोस्तो गले की खराश और दर्द के लिए जी हां गले के खराश और दर्द के लिए दालचीनी गले को ठीक करता है दालचीनी वाला दूद बनाने के लिए एक पैन में दूद करम करें उसमें दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा डालें और गैस को बंद कर दें फिर इसमें शहद म बालों और त्वचा के लिए जी हां दालचीनी वाला दूद पीने से बालों और स्कीन से जुड़ी लगभग हर समस्या दूर हो जाती है इसका इंटी बैक्टिरियल गुण स्कीन और बालों को इनफेक्शन से सुरक्षित रखता है दालचीनी वाला दूद बनाने की विधी एक भगोने में दूद को खरम करें फिर उसमें दालचीनी का चोटा टुकड़ा डालें और इसे भी खौलने दे घरम होने देen फिर गैस बंद कर दें और दूध में शहद मिलाकर उसे च्छान लें फिर इसका इस्तेमाल करें दोस्तों इससे जितने फायदे आपको अभी बताएं ये सारे फायदे आपको मिलेंगे बस सही विधी इस्तेमाल करें तो आज के हमारी और शदी रही दोस्तों या आज का हमारा टॉपिक था दोस्तों दालचीनी वाला दूध जहां दालचीनी वाला दूध को पीने के फायदे अगली भार हम आपसे मिलेंगे एक और नई और शदी लेकर एक और नया टॉपिक लेकर तब तक के लिए झाल झाल